एक जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन उसे बहुत भूख लगी। वह गुफा से बाहर आया और किसी जानवर की तलाश करने लगा। उसे दूर एक पेड़ के नीचे खरगोश दिखाई दिया। वह पेड़ की छाया में मजे से खेल रहा था। शेर खरगोश को पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। खरगोश ने शेर को अपनी ओर आते हुए देखा तो वह जान बचाने के लिए भागने लगा। शेर ने उसका पीछा किया और लपक कर उसे धर दबोचा। शेर ने ज्यों ही खरगोश को मारने के लिए पंजा उठाया कि उसकी निगाह हिरण पर पड़ी। उसने सोचा कि इस नन्हे खरगोश से मेरा पेट भर नहीं सकता, इससे तो हिरण ही अच्छा रहेगा। शेर ने खरगोश को छोड़ दिया। वह हिरण का पीछा करने लगा। हिरण ने शेर को देखा तो जोर जोर से छलांग लगाता हुआ भाग खड़ा हुआ। शेर हिरण को नहीं पकड़ सका। उसके पीछे भागते भागते शेर थककर चूर हो गया। अंत में उसने हिरण का पीछा करना छोड़ दिया। खरगोश भी हाथ से गया और हिरण भी उसे नहीं मिला। अब शेर खरगोश को छोड़ देने के लिए पछताने लगा। दोस्तों, हमें समय पर जो मिल जाए उसी में Santosh करना चाहिए, अन्यथा पछताना ही पड़ता है।
इस कहानी को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।